मनमोहन देसाई कमेर्शल फिल्मों के दिगज डिरेक्टर माने चाते थे उन्होंने एक से बढ़कर एक यादगार फिल्में दी है मनमोहन देसाई की लव स्टोरी किसी ट्रैजडी से कम नहीं है वो आक्रिस नंदा से बे इंतहा मुहबबत करते थे और नंदा भी उनसे उतना ही प्यार करती थी नंदा के शर्मीले सुभाव की वज़े से मनमोहन उनसे अपने प्यार का इजहार करने में जिजखते रहे कुछ समय बाद मनमोहन देसाई ने जीवन प्रभा देसाई से शादी कर ली साल 1989 में जीवन प्रभा की मृत्य हो गई पत्नी के निधन के बाद मनमोहन देसाई अकेले हो गए बही नंदा भी अपनी जिन्दगी में अकेली थी इसके बाद मनमोहन ने उनसे प्यार का इजहार किया नंदा ने भी हामी भड़ ली 1992 में जब मनमोहन देसाई 55 साल के थे और नंदा तिरपन की थी दोनों ने सगाई कर ली लेकिन अफसोस सगाई के दो साल बाद ही मनमोहन देसाई की अचानक मौत हो गई मनमोहन देसाई की अचानक मौत हो गई